हर बार मैं आपसे दिल की बाद क्यार से बोलता हूँ पर आज कसम से इतनी खुंदक आ रही है न कि कुछ गलत से अपना अगर मुझे निकल जाए तो मुझे माफ करता हूँ पर दिमाग हिल गया कर कुछ लोगों में क्या हो गया लोग किसको लॉक्डाउन का मतलब समझ नहीं आ रहा लॉक्डाउन का मतलब होता है घर पर रहो घर के भीतर रहो परिवार के साथ रहो सडक पे तफरी करने के लिए निकल ना जाओ बड़े बादूर बन रहे हो आप लोग भार जाके यह सब धरी की धरी रह जाएगी यह सब आपकी बादूरी सब इदरी रह जाएगी खुद भी हस्पताल जाओगे और अपने परिवार वालों को भी साथ ले जाओगे माँ ब संट करता हूं गाड़ी है उडाता हूं होड लट बहुत कुछ करता हूं पर सच में कह रहा हूं जान सूखी हुई है मजाख नहीं है इस ताहँ यह ब्या recording सब्की हालत बुरी तुरी हलतुरी है अपने परिवार के हीरो्न सकते हो तुम डुकि जब तक सरकार के रहे घर पर नो इससे आपकी जानी बची हre लहीं कि करो ना के खिलाफ जंग चिड़ चुकी है हमें इसके हरना हे इस डिजीज को हराना है, कोई चॉइस नहीं हमारे पास बाकी अगर कोई लड़ाई होती, कोई जंग होता तो मैं आप लोगों से कहता है, चलो उठो वीरो, सैने को लड़ो लेकिन ये जंग इसके लिए मैं आप लोगों को कहूँगा, हाथ दो के सरफ घर पे बैठे रहो बस बैठे रहो, चुप चाप अंदर ही रहो जब तक सरकार नहीं कहती है, बाहर मत आओ मैं फिर आओंगा आप लोगों से पूछने की, कि आप लोगों खिलाडी बने हो या बेवकूफ बने हो, घर पे रहो, दिने बाद, हर बार मैं आपसे दिल की बाद क्यार से बोलता हूँ पर आज कसम से इतनी खुंदक आ रही है न, कि कुछ गलत से अपना अगर मुझ से निकल जाए तो मुझे माफ करना, पर दिमाग हिल गया कर कुछ लोगों का, हैं घर के भीतर रहो, परिवार के साथ रहो, सडक पे तफरी करने के लिए निकल ना जाओ, बड़े बादूर बन रहे हो आप लोग भार जाके, यह सब धरी की धरी रह जाएगी, यह सब आपकी बादूरी सब इदरी रह जाएगी, खुद भी हस्पताल जाओगे, और अपने परिवार वालों को भी साथ ले जाओगे, मा, बेन, बाब, बीवी, सब के सब पहुंच जाएंगे, कोई नहीं बचेगा, अगर ध्यान नहीं रखोगे, यार अकल का इस्तमाल करो, हाथ जोड़ के कह रहा हूँ, मैं फिल्मों में स्टंट करता हूँ, गाडिया उड़ाता ह लड़ाता हूँ, बहुत कुछ करता हूँ, पर सच में कह रहा हूँ, जान सूखी हुई है, मजाख नहीं है, इस ताम ये बिमारी के सामने सब की हालत बुरी है, पूरी दुनिया की हालत बुरी है, अपने परिवार के हीरो बन सकते हो तुम लोग, जिन्दगी के खिलारी ब बची रहेगी, करोना के खिलाफ जंग छिड़ चुकी है, हमें इसे हराना है, इस डिजीज को हराना है, कोई चॉइस नहीं हमारे पास, बाकी अगर कोई लड़ाई होती, कोई जंग होता, तो मैं आप लोगों से कहता है, चलो उठो वीरो, सैने को लड़ो, लेकिन ये इसके लिए मैं आप लोगों को कहूंगा, हाथ दो के सरफ घर पे बैठे रहो, बस बैठे रहो, चुप चाप अंदर ही रहो, जब तक सरकार नहीं कहती है, बाहर मत आओ, मैं फिर आओंगा आप लोगों से पूछने की, कि आप लोग खिलाडी बने हों, या बेवकूफ बन बने हो, बने हो.